So hello everyone, welcome back to another videos. कैसे हो दोस्तों? I hope दोस्तों सभी ठीक होंगे और पढ़ाई भी आप सभी की बढ़िया तरीके से चलती होगी। दोस्तों आज के स्पेशल वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ Static GK का इम्पोर्टेंट चैप्टर जो रहेगा भारत के प्रमुख परिवहन के साधन। ठीक है, परिवहन के जितने साधन हैं इम्पोर्टेंट, उससे बनने वाले सारे इम्पोर्टेंट सवाल को कवर करेंगे। और इस वीडियो में thirty five, total thirty five questions को कवर करने वाले हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑलरेडी किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो ये हो सकता है आपके आने वाली एग्जाम में भी देखने को मिल जाए, तो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगा आपके आने वाली एग्जाम के लिए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अटल सुरंग रोहतांग और हिमाचल प्रदेश की लंबाई कितनी है। तो यहाँ पर आपसे पूछा है कि अटल सुरंग रोहतांग और हिमाचल प्रदेश की लंबाई कितनी है। तो पहले खुद से बताने का प्रयास कीजिए दोस्तों। ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा 9.02 किलोमीटर, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का बृहत्तम प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? भारत का बृहत्तम प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? तो ये तो I think पता होगा, मुंबई इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं कि वायु में परिवहन कब प्रारंभ हुआ। जो वायु में परिवहन प्रारंभ हुआ था वह कब से हुआ था? तो यह शुरू हुआ था 1911 से। कब से हुआ था? 1911 से। ये देख सकते हो एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है कि भारत के किस राज्य में सड़कों का घनत्व सर्वाधिक है? तो सड़कों का घनत्व जो सर्वाधिक देखने को मिलता है दोस्तों, यह देखने को मिलता है केरल में। कहाँ पर? केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत के किस शहर में आपको स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा देखने को मिलेगा? तो स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट जो है यह है रायपुर में। कहाँ पर है? रायपुर। नेक्स्ट है भारत की पहली semi high speed train Vande Bharat चलती है। तो जो पहली वंदे भारत ट्रेन चली थी यह चली थी दोस्तों वाराणसी से नई दिल्ली के मध्य। तो हमारा ऑप्शन नंबर है इसका करेक्ट आंसर होगा। किसके मध्य चली थी? तो वाराणसी से नई दिल्ली के मध्य, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है महाराष्ट्र में। ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दीनदयाल बंदरगाह कहाँ अवस्थित है? तो दीनदयाल बंदरगाह जो स्थित है यह स्थित है कहाँ पर? गुजरात में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट कौन सा है? आपसे पूछा है कंटेनर पोर्ट, तो कौन सा है? जवाहरलाल नेहरू पोर्ट। इसका सही आंसर होगा option number B. Next question देखते हैं कि निम्नलिखित बंदरगाहों पर विचार करना है आपको। चार बंदरगाह दिए हैं, चेन्नई, नागापट्टिनम, मछलीपट्टनम और तूतीकोरिन। तो आपको बताना है कि इन बंदरगाहों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम कौन सा होगा। उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम, तो याद रखना मछलीपट्टनम, फिर आएगा चेन्नई, फिर नागापट्टिनम और फिर तूतीकोरिन। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा, दो एक तीन चार। नेक्स्ट, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक खुला सागरी बंदरगाह है? तो चार ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा एक खुला सागरी बंदरगाह है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा मुंबई। नेक्स्ट है, पारादीप बंदरगाह किस नदी के डेल्टा पर स्थित है? पारादीप बंदरगाह किस नदी के डेल्टा पर स्थित है? तो यह स्थित है महानदी पर। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह स्थित है दोस्तों मुंबई में। कहाँ पर? मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्हावा सेवा बंदरगाह परियोजना कहाँ स्थित है? इसे भी स्टार लगा लीजिए, हाल ही में एनटीपीसी एग्जाम में पूछा गया था। तो न्हावा सेवा बंदरगाह जो स्थित है यह स्थित है मुंबई में। नेक्स्ट, कोलकाता किस प्रकार का बंदरगाह है? देख सकते हो एसएससी 2015 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो कोलकाता किस प्रकार का बंदरगाह है? तो ये एक नदी टाइप का बंदरगाह है। किस टाइप का? नदी बंदरगाह है। नेक्स्ट है कि किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? तो मुंबई के बंदरगाह को कहा जाता है भारत का प्रवेश द्वार। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत में कितने मुख्य बंदरगाह हैं? भारत में कितने मुख्य बंदरगाह हैं? तो तेरह बंदरगाह है। ठीक है, मुख्य बंदरगाह कितने हैं? तो थर्टीन याद रखना। नेक्स्ट है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है?
तो ये तो आई थिंक पता होगा आपको कि जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, यह है कोलकाता में। कहाँ पर? कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित हवाई अड्डा है। आपसे यहाँ पर पूछा है सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित हवाई अड्डा, तो कौन सा होगा दोस्तों बताइए? तो लेह का एयरपोर्ट, लेह एयरपोर्ट जो है वह सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर रेलवे जोन का मुख्यालय स्थित है? तो चार ऑप्शन पढ़िए और बताइए कहाँ पर रेलवे जोन का एक मुख्यालय स्थित है। कानपुर, लखनऊ, हाजीपुर या न्यू जलपाईगुड़ी। तो चार ऑप्शन में से जो करेक्ट आंसर होगा हाजीपुर। हाजीपुर एक रेलवे जोन है। नेक्स्ट, निजी क्षेत्र में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा निर्माणाधीन है, तो कहाँ पर बताइए? तो याद रखना कोची में बन रहा है, ठीक है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एयर इंडिया का मुख्यालय कहाँ स्थित है? एयर इंडिया, तो इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक गति से चलने वाली ट्रेन गतिमान एक्सप्रेस 4 अप्रैल 2016 को कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो गतिमान एक्सप्रेस जो चली थी 4 अप्रैल 2016 को, यह चली थी दोस्तों हजरत निजामुद्दीन से आगरा तक, हजरत निजामुद्दीन से आगरा तक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली उदय एक्सप्रेस ट्रेन किन स्टेशनों के बीच चली? पहली उदय एक्सप्रेस ट्रेन किन स्टेशनों के बीच चली थी? तो यह चली थी बेंगलुरु से कोयम्बटूर, बेंगलुरु से कोयम्बटूर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय राजमार्ग 66 को पहले किस नाम से जाना जाता था? राष्ट्रीय राजमार्ग जो 66 है इसे पहले किस नाम से जाना जाता था? तो इसे पहले जाना जाता था एन एच सेवनटीन के नाम से, एन एच सत्रह के नाम से। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कि राष्ट्रीय राजमार्ग 44 के निर्माण के लिए कितने राष्ट्रीय राजमार्गों को आपस में मिलाया गया है? तो कितने राष्ट्रीय राजमार्गों को आपस में मिलाया गया है? तो सात राष्ट्रीय राजमार्गों को मिलाने के बाद बना है राष्ट्रीय राजमार्ग 44। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? ये काफ़ी बार एग्जाम में देखने को मिला है। तो स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? तो यह है राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है, ठीक है। स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना। नेक्स्ट है कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग होगा एन एच फोर्टी फोर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि मार्च 2021 की स्थिति के अनुसार किस राज्य में सबसे लंबा सड़क नेटवर्क है? तो मार्च 2021 के अनुसार किस राज्य में सबसे लंबा सड़क नेटवर्क है? तो यह है महाराष्ट्र में। कहाँ पर? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये देखने को मिलेगा आपको हुबली में। कहाँ पर? हुबली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में हजीरा बंदरगाह स्थित है? तो हजीरा बंदरगाह आपको देखने को मिलेगा गुजरात में। कहाँ पर? गुजरात में। नेक्स्ट है, भारत निम्नलिखित में से किस देश में चाबहार बंदरगाह बना रहा है? तो किस देश में चाबहार बंदरगाह बना रहा है? तो ये बना रहा है ईरान में। कहाँ पर? ईरान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन बंदरगाह सोपारा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो सोपारा बंदरगाह जो है ये आपको देखने को मिलेगा महाराष्ट्र में। कहाँ पर? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित विकल्पों में से भारत का सबसे व्यस्तम अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कौन सा है? तो सबसे बिजी इंटरनेशनल पोर्ट आपको बताना है, तो वह कौन सा होगा? मुंबई। तो ये थे टॉप थर्टी फोर क्वेश्चंस, ठीक है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना। बेल आइकन को प्रेस करोगे तभी हमारा नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलेगा। और बता दूं कि मैंने काफ़ी सारे चैप्टर्स को, टॉपिक को एमसीक्यू के रूप में कवर किया है। अगर उन वीडियोस को आप देखना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से जाके उन सारे वीडियोस को भी जरूर देखेगा। सारे मैंने topic wise, subject wise cover किया है। तो चलिए, यही उम्मीद है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करोगे, जरूर लाइक करोगे। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.